Good morning students, <clears throat> class ninth, subject science. Last video में अपन ने रासायनिक संयोग के नियमों की व्याख्या की थी और उसमें से दो नियमों को चुना था, मुख्य दो नियम। कौन कौन से थे? एक तो द्रव्यमान संरक्षण का नियम और दूसरा था आपका स्थिर अनुपात का नियम, ठीक है, जो लेवाइसे और प्राउस्ट ने उनको दिया था। आज अपन परमाणु के इतिहास के बारे में, जो कि महर्षि कणाद का एक दार्शनिक इतिहास था, उससे आगे बढ़ते हैं और बहुत दिनों बाद बढ़ रहे हैं। बहुत दिनों बाद कैसे? जैसे कि आपको बताया था मैंने कि महर्षि कणाद ने जो इतिहास दिया था वो आज के 2520 साल पहले की बातें थी, और वो कितने साल तक चली वो आपको पता चलेगा कितने साल तक चली, क्योंकि जॉन डाल्टन का जन्म ही कब हुआ, यानी कि वैसे तो ओरिजिनलिटी खोज तो इनकी 19वीं शताब्दी के लास्ट में स्टार्ट हुई, जब इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन की खोज हुई, लेकिन उससे पहले भी यहाँ पे जॉन डाल्टन ने परमाणु के बारे में बहुत कुछ बताया और वो आज भी है, है ना। तो जॉन डाल्टन फिर परमाणु के केस में एक नया प्लेटफॉर्म लेके आते हैं और आने वाले वैज्ञानिकों के लिए एक नई मतलब सोच लेके आते हैं कि और परमाणु के बारे में खोज जारी रहे। तो आज अपन पढ़ेंगे जॉन डाल्टन के बारे में, लेकिन इससे पहले अगर कोई स्टूडेंट अगर इसके पहले के दो पार्ट नहीं देखा तो उन दो पार्टों का भी पहले आप अवलोकन करें, ठीक है। आज अपन पढ़ेंगे जॉन डाल्टन की इतिहास और जॉन डाल्टन ने क्या कहा परमाणु के बारे में, ठीक है। तो जॉन डाल्टन का जन्म 1766 में इंग्लैंड के गरीब जुहल्ला परिवार में हुआ। 12 वर्ष की आयु में उन्होंने एक शिक्षक के रूप में अपनी जीविका शुरू कर दी। देखो कितना होनहार छात्र था, आज तो खैर वैज्ञानिक है, आज नहीं रहा वो अलग बात है। 12 साल की उम्र में उसने शिक्षक का कार्य शुरू कर दिया था अपनी जीविका के रूप में। 7 साल बाद वह एक स्कूल में प्रिंसिपल बन गए। क्या बन गए? स्कूल में प्रिंसिपल बन गए। सन उन्नीस सौ तिरानवे, सन उन्नीस सौ तिरानवे में जॉन डाल्टन एक कॉलेज में गणित, भौतिक और रसायन शास्त्र पढ़ाने के लिए मैनचेस्टर चले गए। ये मैनचेस्टर यहाँ पे आपने सुना होगा कई बार मैच होते हैं मैनचेस्टर में, इंग्लैंड की एक जगह है, एक मतलब इंग्लैंड में एक बहुत बड़ी सिटी है मैनचेस्टर, ठीक है। तो वहाँ पे पढ़ाने चले गए थे। वहाँ पर उन्होंने अपने जीवन का अधिकांश समय शिक्षण और शोध कार्य में ही व्यतीत किया, यानी कि पढ़ाने में और कुछ प्रयोग करने में ही उसने व्यतीत किया। सन 1808 में उन्होंने अपने परमाणु सिद्धांत को प्रस्तुत किया।
जो द्रव्यों के अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण सिद्धांत साबित हुआ। जो द्रव्य के अध्ययन के लिए एक महत्वपूर्ण, द्रव्य यहाँ पे पदार्थ से मतलब है, किससे मतलब है? पदार्थ से ही मतलब है। तो वैज्ञानिकों की एक अगली समस्या इन नियमों की उचित व्याख्या करने की थी। यानी वैज्ञानिक, हालाँकि परमाणु के बारे में क्लियर कट जानकारी, ये एक मोटे मोटी जानकारी थी। इसके अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन भी पाए जाते हैं, न्यूट्रॉन भी पाए जाते हैं, मेसोन, बोसोन कण पाए जाते हैं। ये आज पता चला है, पहले सिर्फ परमाणु ही नाम था, लेकिन फिलहाल 9th के केस में ये परमाणु की इतनी जानकारी अब, अभी जैसे धीरे धीरे आपको ऐसा लग रहा है कि यार क्या परमाणु, क्या हम इसको आंखों से देख सकते हैं, कैसा दिखता होगा, क्या कौन सा परमाणु। अरे भाई दुनिया में जो भी चीज़ें दिखाई दे रही है ना, वो सारी केमिस्ट्री की हैं। यानी कि ये कह सकते हैं कि ये रसायनों के बिना नहीं बनती, उनमें अपने कोई ना कोई तत्व का इस्तेमाल ज़रूर है, चाहे आपकी टेबल, कुर्सी, पंखा कुछ भी हो, एक्स वाई जेड, चाहे आपका कुछ भी हो, चाहे आपका शर्ट, पैंट, कोट, बैग, जूते, सब में कहीं ना कहीं कोई ना कोई तत्व विद्यमान है और बहुत सारे तत्व विद्यमान है। तो अंग्रेजी रसायन जॉन डाल्टन ने द्रव्यों की प्रकृति के बारे में, द्रव्य यहाँ पदार्थों से मतलब है, पदार्थों की प्रकृति के बारे में एक आधारभूत सिद्धांत प्रस्तुत किया था। क्या किया था? देखो आप है ना साथ में बुक खरीद लो, नहीं खरीदे हो तो बिल्कुल खरीदो और बुक को साथ लेके पढ़ लिया करो, जहाँ पे आपको प्रॉब्लम हो सुना करो साथ साथ, ठीक है, और बुक खोला करो और इसको साथ साथ सुना करो, देखा करो, जहाँ मैं अंडरलाइन करता हूँ या कोई मस्त चीज़ बताता हूँ उसको भी आप गौर से सुनो। यूँ समझ लो कि क्लास ही लग रही है बट मैं दिख नहीं रहा आपको, मेरी आवाज़ ही आ रही है, ठीक है। डॉल्टन ने द्रव्यों, द्रव्यों का मतलब किससे है यहाँ पे, पदार्थ से। डॉल्टन ने पदार्थों की विभज्यता पर, विभज्यता मतलब विभाजन पर का विचार प्रदान किया, जिसे उस समय तक का दार्शनिक ही माना जाता था। यानी उस समय तक जब डॉल्टन ने 1808 के बाद स्टार्ट किया तब तक वो दार्शनिक ही माना जाता था, और वो दार्शनिक 2300 साल तक चला, यानी कि 1800 तो ये और 500 ईस्वी पूर्व स्टार्ट किया था वो, ठीक है। ग्रीक दार्शनिकों ने द्वारा द्रव्य पदार्थ के सूक्ष्मतम विभाजन कण माना गया, जिसे परमाणु नाम दिया। हालाँकि डॉल्टन ने भी डॉल्टन ने भी परमाणु का ही नाम दिया। डॉल्टन का यह सिद्धांत रासायनिक संयोग के नियमों पर ही आधारित था। डॉल्टन का यह संयोग नियम किसके आधार पर था? रासायनिक संयोग। रासायनिक संयोग कल अपन ने क्या पढ़े थे कि कोई भी दो तत्व आपस में संयोग करके उत्पाद बनाते हैं, और वो जो क्रिया करने वाले आपके तत्व हैं और बनने वाला उत्पाद है उसका द्रव्यमान भी क्या होता है, सेम होता है। ऐसा अपने रासायनिक संयोग के नियम एक नियम पढ़ा था, ठीक है। तो डोल्टन डोल्टन के परमाणु सिद्धांत ने द्रव्यमान के संरक्षण के नियम और निश्चित अनुपात के नियम की भी युक्ति संगी व्याख्या की। यानी कि जो अपन ने कल रासायनिक संयोग के नियम पढ़े ना, उनके आधार पर ही डॉल्टन ने बहुत कुछ बता दिया। और डॉल्टन ये कहना चाहते थे कि आप कोई सा भी ऐसा, यानी कि वही छोटे खंडों वाली बात ये करेगा, यानी कि इसने एटम शब्द जो दिया है डॉल्टन के अनुसार जो परमाणु की परिभाषा है वो यही है कि यानी कि तत्व का वह छोटे से छोटा खंड या टुकड़ा जिसको और अधिक काटा नहीं जा सकता या और अधिक भागों में बांटा नहीं जा सकता। सीधी सी बात यह है, यानी कि आप यूँ समझ लो किसी भी चीज का सूक्ष्मतम पार्ट जिसको और अधिक टुकड़ों में, अब ये और अधिक टुकड़ों में बांटा काटा ये बहुत ही छोटे लेवल की बात है, यानी कि ये नैनोमीटर, यूँ समझ लो नैनोमीटर यानी कि एक मीटर का आप देख लो टेन की, ये टेन की पावर कितने हो रही है, टेन की पावर माइनस नौ के बराबर एक नैनोमीटर होता है। टेन की पावर माइनस नौ मीटर के बराबर एक नैनोमीटर होता है, यानी कि बहुत ही सूक्ष्म छोटा होता है परमाणु, सामान्यतः परमाणु बहुत छोटा होता है, ठीक है। तो डॉल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार सभी द्रव्य चाहे तत्व, यौगिक या मिश्रण हो, सूक्ष्म कणों से ही बने होते हैं। जैसे आपने कल भी मैं बताया था आपको कि कोई भी बड़ा अणु हो, इसलिए तो हम पहले दूसरा और पहला पार्ट नहीं पढ़ा क्योंकि उनमें डायरेक्ट मिश्रण और यौगिकों की बात कर रहे हैं। लेकिन हाँ, आपको पता होना चाहिए कि यौगिक और मिश्रण कहाँ से बनते हैं, छोटे छोटे तत्वों से बनते हैं। और वो छोटे छोटे तत्व किससे बनते हैं, परमाणु से बनते हैं। यानी कि वो जो मिश्रण बन रहे हैं वो किससे बन रहे हैं, इसलिए अपन ये सीरीज उठाई है कि आपको वो चीज़ समझ में आनी चाहिए कि जहाँ से मिश्रण और पदार्थ बनते हैं। तो इसके मामले में सबसे छोटी इकाई होती है परमाणु, और इसीलिए हम सबसे पहले हिस्ट्री पढ़ने चले थे परमाणु की, क्योंकि तभी सीक्वेंस समझ में आएगा अपने को, ठीक है। तो सूक्ष्म कणों से बने होते हैं जिन्हें परमाणु कहते हैं, सीधी बात यह है। और डॉल्टन के सिद्धांत की विवेचना करते हैं, और डॉल्टन के सिद्धांत के अनुसार इसकी परिभाषा भी वही है कि तत्वों का वह छोटा सा छोटा खंड जिसको और अधिक विभाजित नहीं कर सकते। परमाणु को इंग्लिश में एटम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, एटम, ठीक है। और इस एटम का मतलब भी यही होता है अविभाज्य, यानी कि जिसको और विभाजित नहीं किया जा सकता। एटम एक ग्रीक वर्ड है। अब देखो परमाणु के बारे में कुछ महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट लाइनें यहाँ पे हैं। जैसे सभी द्रव्य परमाणु से निर्मित होते हैं। सभी द्रव्य का मतलब है सभी पदार्थ परमाणु से ही निर्मित होते हैं, चाहे वो कोई सा ही हो, चाहे आपकी चीनी हो, चाहे आपका लूण हो, चाहे आपकी चाय हो, और तो क्या बताऊं आपको एग्जाम्पल जो जानते हो वही तो बताऊं। और भी जैसे आपकी लाल दुआ है, एक्स वाई जेड जो भी आप देख रहे हो ना, जैसे कि आपको कोल्ड ड्रिंक है, आप एक्स वाई जेड जो भी कुछ भी पियो, इट मीन्स वो सब कितने बने होते हैं, परमाणु से बने होते हैं। किससे बनते हैं, परमाणु से बनते हैं। जो आ, की रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेते हैं, क्या करते हैं, रासायनिक अभिक्रिया में भाग लेंगे। परमाणु अविभाज्य सूक्ष्मतम कण है, सही बात, हम यही बात समझाते आ रहे हैं पिछले तीन दिन से कि परमाणु बहुत ही सूक्ष्मतम कण है, अविभाज्य कण है, जिसको और अधिक विभाजित नहीं किया जा सकता। पहली बात, जो रासायनिक अभिक्रियाओं में न तो सर्जित के होते हैं और न ही विनाश होते हैं। ये वर्ड कल भी आया था, सर्जित का मतलब ना तो ये उत्पन्न होंगे और विनाश का मतलब ना ये नष्ट होंगे, ठीक है।
जितने भाग लेंगे उतने ही मिलेंगे। पॉइंट तीसरा है, दिए गए तत्व के सभी परमाणु का द्रव्यमान और रासायनिक गुणधर्म समान होता है। इस लाइन का अर्थ ये हुआ कि जैसे मान लो एक तत्व है सोडियम, ठीक है, अब सोडियम चाहे सोडियम के तत्व है, अभी सोडियम के छोटे छोटे टुकड़े करेंगे ना तो ऐसे नहीं है कि उसके नन्हे नन्हे से टुकड़े अलग अलग देंगे, टुकड़े छोटे छोटे होंगे, ठीक है, टुकड़े छोटे छोटे हो जाएँगे, लेकिन प्रत्येक टुकड़े का वही काम है जो सबका है, द्रव्यमान, कलर, रासायनिक गुण, टेस्ट, सब कुछ वही रहेगा। यानी कि एक ही तत्व के, यूँ समझ लो भाई ये एक ही बाप की सारी औलाद है, वो सब एक जैसी होती हैं, पर औलादों के मामले में तो ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन इनके मामलों में तो श्योर है कि इनके मामले में कह सकते हैं कि एक तत्व के सभी परमाणु समान रासायनिक गुण, रंग, कलर सब कुछ सेम होगा, उनका कभी चेंज नहीं होगा, चाहे वो किसी के साथ भी कैसे भी बर्ताव करें, ठीक है। आगे बात करते हैं चौथे पॉइंट पे कि विभिन्न तत्वों के परमाणु के द्रव्यमान व रासायनिक गुणधर्म भिन्न भिन्न होते हैं, यानी कि अलग अलग। अब वो अलग अलग तो होंगी, जैसे अलग अलग में जैसे एक तत्व क्लोरीन है तो क्लोरीन की कहानी अलग है, एक तत्व सोडियम है सोडियम की कहानी अलग है, एक तत्व ऑक्सीजन है ऑक्सीजन की कहानी अलग है, तो वो अलग अलग तत्व है तो उसकी कहानी तो अलग अलग होगी, लेकिन एक ही तत्व के छोटे छोटे परमाणु हैं, जैसे कि पॉइंट तीन में बताया, तो वो तो सब सेम होंगे, लेकिन तत्व ही अलग अलग है तो उनके उनके रासायनिक और भौतिक गुणधर्म तो अलग अलग होंगे, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। पॉइंट पाँच की बात करते हैं। पॉइंट पाँच कहना चाहता है कि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु, भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु परस्पर छोटी पूर्ण संख्याओं के अनुपात में संयोग कर यौगिक निर्मित करते हैं। जैसे कि भिन्न भिन्न का मतलब है, जैसे कि एक हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है, आपस में क्रिया करके एच टू ओ बनाएँगे, तो निश्चित अनुपात है कि दो हाइड्रोजन होंगे और एक ऑक्सीजन होगा। ऐसे ही फिक्स है, ऐसे ही फिक्स है कि जैसे कि एक एच है और एक सी एल है, मिलकर क्या बनाएँगे, दोनों के दोनों एच सी एल बना देंगे, है ना। तो ये क्या करते हैं कि अलग अलग तत्व जो हैं वो एक निश्चित अनुपात में क्रिया करके क्या बनाएँगे, यौगिक का निर्माण कर लेते हैं, ठीक है। और एक और लास्ट पॉइंट कि किसी भी यौगिक में परमाणु के सापेक्ष संख्या और एवं प्रकार निश्चित होता है, यानी एक सबकी फिक्स होती है कि हाँ भाई ये इतना होगा। अब जैसे नाइट्रोजन के साथ तीन अमोनिया जुड़ते हैं तो तीन ही जुड़ेंगे, है ना, चाहे कितने ही अमोनिया बना लो। ऐसे नहीं है कि आपके पास नाइट्रोजन कम पड़ गई तो एक ही हाइड्रोजन, एक ही नाइट्रोजन के ऊपर है ना दस पंद्रह हाइड्रोजन लूम जाएँगे, नहीं, ये इनकी फिक्स स्ट्रक्चर होती है। अब ये बात धीरे धीरे बाद में पता चलेगी कि हाँ यार ऐसा होता ही क्यों था।
क्यों क्यों सर ऑक्सीजन के साथ तो दो ही जोड़ते हैं और अमोनिया के साथ तीन जोड़ देते हैं, और जबकि एच वगैरह के साथ तो एक ही जोड़ते हैं, ऐसा क्यों होते हैं हाइड्रोजन, है ना। ये बात धीरे धीरे जब आप उच्चतर कक्षाओं में आओगे तो आपको थोड़ा थोड़ा और ज्ञान होगा, है ना। फिलहाल क्या है, ये आपके लिए आपके जीवन में नई बातें आई हैं, तो थोड़ा थोड़ा आप इसीलिए तो देते हैं आपका ये कि आप और आगे इसको जानने की इच्छा रखो और अगली क्लासों में आओ, है ना। तो यही यहाँ पे इसकी परंपरा थी। आगे बात समझ में। और आप अगले अध्याय में यह अध्ययन करेंगे कि परमाणु में और भी छोटे छोटे कण विद्यमान होते हैं, यानी कि जैसे मैंने बताया कि अगले अध्याय में हम क्या करेंगे, थोड़े थोड़े इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की बात करेंगे। यानी कि परमाणु तो छोटा सा छोटा भाग है ही, लेकिन उस परमाणु के अंदर भी और छोटे छोटे कण विद्यमान होते हैं। जैसे कि आपने नाम सुना होगा इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन, ऐसा कुछ नाम सुना होगा, है ना। तो इनकी और व्याख्या करेंगे, इनको खोज करने वाले भी अलग अलग हैं, है ना। इनके द्रव्यमान, इनके चार्ज, आवेश और भी कुछ बातें हैं इनके केस में। खाली परमाणु से ही इतनी चीज़ें नहीं समझी जाती। परमाणु के अंदर हो क्या रहा है, एक परमाणु के अंदर क्या है। अब ये तो था सिर्फ और सिर्फ एक परमाणु, परमाणु से क्या बन रहा था, अणु, यौगिक, है ना, ऐसी चीजें, मिश्रण, धीरे धीरे पता चलेगा। अब लेकिन हम उस परमाणु की संरचना की व्याख्या करेंगे, है ना, कि इनकी परमाणु में ऐसा क्या होता है कि कभी कलर चेंज ऐसा हो जाता है, कभी कलर ऐसा होता है, कभी इसका टेस्ट फीका है, कभी ये भारी हो गया, कभी हल्का हो गया, कोई गैसीय अवस्था में है, कोई द्रव अवस्था में है, कोई ठोस अवस्था में है। क्यों तो वो ठोस होता है, क्यों द्रव होता है, क्यों गैस होता है। अब ये बात भी हमारी जानने की इच्छा तो होगी ना। फिर अगर हम यहीं आ गए तो अब धीरे धीरे हमारी इच्छा होनी चाहिए। और देखो साइंस तभी आती है, साइंस में जिज्ञासा प्रवृत्ति होनी चाहिए कि आपकी कोई भी चीज़ आपने सुनी है, पढ़ी है, तो उसके बारे में और अध्ययन की जानकारी होनी चाहिए। अब जिसकी जिज्ञासा होती है वो आगे से आगे से आगे बढ़ता जाता है और नौवीं से दसवीं, दसवीं से ग्यारहवीं, ग्यारहवीं से बारहवीं, ऐसे वो अपने अपने लक्ष्य की ओर आगे आगे चला जाता है। ठीक है, तो ये जिज्ञासा प्रवृत्ति आप में रहेगी तो साइंस समझ में आएगी। और एसएसटी की तरह या और की तरह सिर्फ रीडिंग मारना है तो साइंस फिर पल्ले थोड़ी कमी पड़ेगी, है ना। तो कोशिश करो आप इसको समझो, पढ़ो, लिखो, ठीक है। Thank you so much. अपन अगले वीडियो में फिर से कुछ इसके जो पॉइंट हैं वो लेके आएंगे आपके लिए। तब तक आप इन तीन वीडियो का पूर्व में अवलोकन करके रखो और साथ में इनको याद भी कर लो। Thank.